नमस्कार कुटिंग इस चाली में आप तब का बहुत-बहुत स्वागत है। बहुत से मसालों की रेसिपी में डाली हैं आप लोग ने बेहत पसंद करें। आप मैं फिर से लेकर आई हूं मज़दार सा मसाला सांबर मसाला उससे आप एक राल बनाव प्रव के भूच होगे मसालों बजार से लेना। और मुझे और मुझे मुझे प्रवड करके जरूर का बताएं कि आपको ने प हीसा लगा। और कोई रेसिपी आप चाहते तो वह भी आप मुझे बता सकते हो, कमेंज ब कमेंज करके। पर पसंद आया तो लाइक शेर सब्स्क्राइब करना बिल्कुर न भूलें नई है शालन में तो जो ते सब्सक्राइब कर बटन दबा दीजिए ताकि रोज के अपड़े सब्सक्राइब पहुंचे इतने बैल आइकल जरूद भाईये का चलिए शुरू करते हैं बनाना पैन क अब हमने रख दिया गयास के उपर और नांस्टीक पैन ले लिजी इसके अंदर डालेंगे शाबू धनिया तो छोटे चमबच की मेजिरमेंट से हम शाबू धनिया डालेंगे गयास को बिल्कुर हल्का कर दिया है तो मेरे जुएस में 6 चमबच मैंने शाबू धनिया के दा लगातार हमलाते हुए हम इसको ड्राय रोस्ट कर देंगे ड्राय रोस्ट करने से क्या होगा नमी इसकी दूर हो जाएगी मसाला हमारा ज़र्दी खराब नहीं होगा लंबे समय तक बिल्कुल ठीक रहेगा उसके साथ-साथ जो है ये टेस भी बहुत ही बढ़िया करेगा इ इसकी shelf life increase हो जाती है इसके कोई भी moisture नहीं रहना चाहिए सारे moisture को हमने खतम कर देना है तो इस तरह से frame medium कर देंगे और लगातार इसको हिलाते हुए हमने भून लेना है तो हमने इसको color change नहीं करना है इसको dry rose करना है ताकि इसकी नमी खतम हो जाए अब इसको निकाल लेंग करना है बसको आदे मिनट के लिए हम dry rose कर लेंगे ताकि नमी जो हिए धूर हो जाए मौच्टर इसको निकाल लेंगे अब इसके नजए अब इसके नहीं डाल देंगे काली मिर्स की ने काली मिल्रे निकाल देंगे पिल्कुल इसके प्रपोर्शन के साथ बनाओगे तो आपका मसाला भी बिलकुल बजार जैसा बनेगा बनाओव 1 मिनेट के लिए हमने इसको राय रोस कर लियेक कि इसको बिलकुल हाका कर रहाते है है और इसको जूए उन्ही मसालों के साथ किकृषषा पूरो थे थु небольш को दालेगे तर से लिर्व दाल ली रावश्चारथ बिलकूरो यद्स के दाला नह भी हम य।ाल consent लंगे थि जो लिए विलीयुन दॉनव छीजहों को चाहनें अबरा आख से हिलाते होए इसको में मीडियनफ्लेम में थाख से तो जब इसको हमादेश के चाहले में तब हमिट नहीं प्रते की कऱीपते इसको मैंने पहले से ही धो लिया था और इसको इसके साथ ही हमने ब्राय रोस कर लिया यह बहुत ही जुरूरी इंग्रीडेंट है इसको मिस्स मत करिये तो आप चाहें तो कड़ी पत्ते को अलग से भी ब्राय रोस कर सकते हैं और गयास को बंद कर देते हैं और यह सब निकाल लाइगा अब इन सारे मसालों को हम ठंडा होने तो मसाले सारे जुए हैं ठंडे हो चुके हैं अब हम लेंगे मिक्सिका सब तो छोटा वला जार जिसमें हम मसाले करते हैं और थोड़ व inadequ करके मसाली डाल देंगे इसने और ऑजिए अच्छे से पीछे से प्राइगे कि अिसके साथ जुनानर्मक दालें तो एक चम्मच नॉर्म नमक जालेने मैं उख्श मेरे देने इसेख जिस नाले है और जि अंच चेक लेते हैं तो मसाला हमारा अल्मोस्ट पिस्ट चुका है अब इसके निर मार्गा देंगे हैं हर्दी पॉलर दादेंगे और इसके साथ ही लाल देखे मिर्च एक चम्मिज भरगा और एक बार दुबारा से इसको कुमा देख कर लेते हैं इस आफ़ नहीं पिख भी बढ़ी हमारा जो एक सांबर मशा बनकर तयार हो गया यह आफ देख सब्सकियों के रंगत और इसका जो टेक्चर की तेख सब्सकियर भिबिलकुल बिलकुल बजाची भी बढ़ी हमारा मिसाना बना इसको जब आप पीसे लास्ट में जब अब बढ़ा बना यह देखिए पास्ट से में आपको दिखा क्यों लगा ना बढ़िया इसको एटाइट कंटेर में बंद करकर रखें और लंबे समय तक आपका मसाला भी खराब नहीं होगा पर आप इसको एटाइट कंटेर में ही भरकर रखें यह देखिए इसको बस सांबर बनाईए और यह मसाला राट कीची है और मज़ा रीजिए सांबर का भूल जाएंगे आप बजासे लेना आश के बाद तो रेसिपी पसंद आए तो खुब शायर करें कॉमेंट करके मुझे जरूर बताएं और लाइक का पटन जरूर दुबाए अगर आपको रेसिपी पसंद आए ताकि मुझे और मोटिवेशन मिल सेके और नहीं रेसिपी आपके लेकर हूँ तो चलिए मिलते हैं और नहीं रेसिपी के साथ थन्यवाद